Hello guys, welcome back to my another video. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ICSE class 10th biology का chapter number 11 the sense organs. So guys, बिना टाइम वेस्ट करते हुए डायरेक्टली शुरू करते हैं अपने पहले टॉपिक सेंस ऑर्गन से। तो गाइज, हमारी बॉडी में कुछ ऐसे ऑर्गन्स प्रेजेंट रहते हैं जो कि हमारी बॉडी को external as well as internal environment से अवेयर करवाते हैं। ऐसे ऑर्गन्स को हम सेंस ऑर्गन्स कहते हैं। तो गाइज, जो हमारी ह्यूमन बॉडी है इसमें टोटल 5 सेंस ऑर्गन्स होते हैं। पहला हो गया हमारी आइज़, दूसरा हो गया हमारा ईयर्स, तीसरा हो गया टंग, चौथा हुआ नोज़ और पांचवा हमारी स्किन। तो गाइज़, जो हमारी आइज़ होती हैं वो हमें लाइट की सेंसेशन प्रोवाइड करती हैं। हमारे जो ईयर्स हैं वो हमें साउंड की सेंसेशन प्रोवाइड करते हैं। टंग जो है टेस्ट की सेंसेशन प्रोवाइड करती है और जो हमारी नोज़ है वो तो गाइस, जो हमारी नोज़ होती है वो हमें स्मेल की सेंसेशन प्रोवाइड कराती है और जो हमारी स्किन है वो हमें टच की सेंसेशन प्रोवाइड कराती है। तो गाइस, अब बात कर लेते हैं कि ऐसी कौन सी सेल है जो इन सबको इस सेंसेशन में हेल्प कर रही है। तो गाइस, हमारी बॉडी में स्पेशलाइज्ड सेंसरी सेल्स प्रेजेंट रहती हैं जो कि हमें ये सारी सेंसेशंस प्रोवाइड करती हैं और इन सेल्स को हम क्या बोलते हैं, रिसेप्टर्स। जी हाँ गाइज, ऐसी सेल्स जो हमें ये सेंसेशन प्रोवाइड करते हैं, कराती हैं, तो इन सेंसरी सेल्स को हम रिसेप्टर्स कहते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं गाइज रिसेप्टर्स कितने टाइप के होते हैं। तो गाइज, हमारी बॉडी में जैसा कि हमें पता है सेंस ऑर्गन्स के तरह ही रिसेप्टर्स भी जो होते हैं 5 टाइप के होते हैं। अब वो कौन-कौन से होते हैं, आइए डिस्कस करते हैं। पहला है हमारा मैक्नो रिसेप्टर्स। तो मैक्नो रिसेप्टर्स क्या होते हैं गाइज, ये ऐसे रिसेप्टर्स होते हैं जो किसी भी मैकेनिकल चेंज के लिए सेंसिटिव होते हैं। अब ऐसे ये मैक्नो रिसेप्टर्स का एग्जांपल कौन सा है, हमारी स्किन जो है गाइज वो एक मैक्नो रिसेप्टर्स की तरह काम करती है। अब बात करते हैं कीमो रिसेप्टर्स। ऐसे रिसेप्टर्स जो कि हमारी बॉडी में केमिकल इन्फ्लुएंस के लिए सेंसिटिव होते हैं उन्हें हम कीमो रिसेप्टर्स कहते हैं। ठीक है, कीमो रिसेप्टर्स का एग्जाम्पल है हमारी टंग और हमारे नोज़। अब बात करते हैं गाइस फोटो रिसेप्टर्स। तो फोटो रिसेप्टर्स क्या होते हैं, ऐसे रिसेप्टर्स जो लाइट के लिए सेंसिटिव होते हैं उन्हें फोटो रिसेप्टर्स कहते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं आइज़ के बारे में। तो आइज़ जो होती हैं ऐसे सेंस ऑर्गन हैं जो कि हमें लाइट की सेंसेशन प्रोवाइड करती हैं। अब जो हमारी आइज़ हैं इसके 6 मेन पार्ट्स होते हैं। पहला हमारे ऑर्बिट्स। ऑर्बिट्स क्या है गाइज, डीप सॉकेट होते हैं जिसके अंदर हमारी आईबॉल प्रेजेंट होती है। अब जिन ऑर्बिट के अंदर हमारी आईबॉल प्रेजेंट रहती है वो 6 मसल की मदद से वहाँ पे फिक्स्ड रहती हैं और ये 6 मसल किसमें हेल्प करते हैं ताकि हमारी आईबॉल जो है रोटेट कर सके और इधर उधर देख सके। ठीक है, अब बात कर लेते हैं आईलिड्स के बारे में। तो आईलिड्स क्या होती हैं गाइस, दो मूवेबल प्रोटेक्शन टाइप की रहती हैं, ठीक है। आपके आईलिड्स के हैं ये शटर लाइक जो प्रोजेक्शन आप देख रहे हैं, ये कहाँ पे प्रेजेंट रहती हैं, फ्रंट सरफेस ऑफ आइज में प्रेजेंट रहती हैं। और इनके आगे से एक प्रोजेक्शन निकलती है, आउटवर्डली प्रोजेक्शन, जिन्हें हम आईलैशेस कहते हैं। तो ये जो guys tiny hair like projections आप देख रहे हैं, जो ये हेयर्स हैं, इन्हें हम आईलैश कहते हैं। और ये जो अपर और लोअर पार्ट है इसे हम आईलिड कहते हैं। तो आईलिड क्या करता है गाइस, ये प्रिवेंट करता है किसी भी डस्ट पार्टिकल को हमारे आइज़ में पड़ने से, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आईब्रो के बारे में। तो गाइस जो हमारी आईब्रो होती है वो एक देखा जाए तो पार्ट तो नहीं है आइज़ का, मगर ये कैसे हेल्प करती हैं आइज़ को। अगर आप देखेंगे कोई भी अगर रेन ड्रॉप आपके माथे पे गिरती है, ठीक है, मतलब आपके फोरहेड पे अगर कोई भी रेन ड्रॉप गिरती है या फिर कोई भी वाटर ड्रॉप गिरती है, तो वो डायरेक्टली आपके आइज़ में नहीं जाती है। आपके आइज़ में क्यों नहीं जाती? क्योंकि जो आपके आईब्रोज़ में हेयर प्रेजेंट है वो उस वाटर ड्रॉप को वहीं पर ही स्टॉप कर देते हैं। तो इस तरीके से हमारी आईब्रोज जो है वाटर ड्रॉप्स या फिर किसी और पार्टिकल को भी आइज़ में डायरेक्टली गिरने से प्रिवेंट करती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं टेयर ग्लैंड्स की। तो गाइस जो टेयर ग्लैंड्स होते हैं वो अपर साइडवर्ड पोर्शन में लोकेटेड होते हैं। यहाँ पे हमारे टेयर ग्लैंड्स लोकेटेड होते हैं, इन्हें लैक्रिमल ग्लैंड्स भी कहा जाता है, ठीक है। और गाइस ये यहाँ पे क्या करते हैं, इनके अंदर six to twelve duct present रहती हैं, जिनकी मदद से ये अपना डायरेक्ट केमिकल सिक्रीशन जो है हमारे फ्रंट सरफेस ऑफ आई में पोर कर देती हैं, ठीक है। अभी जो इनका सिक्रीशन है उसके जो होते हैं तीन मेन फंक्शंस होते हैं। अब वो थ्री मेन फंक्शन कौन-कौन से हैं? पहला, वो एक लुब्रिकेंट की तरह सर्व करता है, ठीक है। पहला तो हो गया वो एक लुब्रिकेंट की तरह सर्व करेगा, जिससे क्या होता है कभी भी हमारी आईज ड्राई नहीं रहती है। दूसरा, वो क्या करता है, जितने भी डस्ट पार्टिकल है उसको वॉश आउट कर देता है। अगर हमारे आइज़ में बाई चांस कोई डस्ट पार्टिकल चले जाता है तो टेयर्स की मदद से वो डस्ट पार्टिकल बाहर आ जाता है, ठीक है। थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन इसका ये है कि हमारे जो टेयर ग्लैंड का सिक्रीशन है उसमें लाइसोसोम्स प्रेजेंट रहते हैं। और ये लाइसोसोम्स क्या करते हैं, बाई चांस अगर कोई भी जर्म्स हमारे आइज़ में एंटर कर जाता है तो ये लाइसोसोम्स उन्हें किल कर देते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे टेयर डक्ट की। तो गाइस जो हमारे टेयर डक्ट होते हैं, ठीक है, इन्हें नेजोलैक्रिमल डक्ट भी कहा जाता है। ये इस साइड यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे टेयर डक्ट प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। टेयर डक्ट का काम क्या है गाइस, ये टेयर का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। और अगर आपने देखा होगा कभी हमें टेयर्स आते हैं, तो गाइस जो हमारे टेयर्स होते हैं वो हमेशा इमोशनल कंडीशंस में आते हैं, ठीक है, या फिर इमोशनल स्टेट में आते हैं। अगर आपको कभी रोना आ जाए तो आपके टेयर्स आते हैं, ठीक है। आपको कभी ज़्यादा ही आप खुश हो जाएं तो उस केस में भी आपके टेयर्स आते हैं। तो टेयर्स बेसिकली क्यों आते हैं गाइस, कि जो हमारा टेयर ग्लैंड से, सॉरी, जो टेयर डक्ट से सिक्रीशन आता है, जब वो ओवरफ्लो हो जाता है तो इस कंडीशन में हमारे आंखों से टेयर्स आने लग जाते हैं, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं गाइज, ये टेयर्स के बारे में तो हमने बात कर लिया, अब बात करते हैं उसके सिक्स्थ और लास्ट पार्ट कंजक्टिवा के बारे में। तो कंजक्टिवा क्या है गाइज, एक थिन मेम्ब्रेनस कवरिंग है, ठीक है, और ऐसी थिन कवरिंग है जो पूरे entire front part of eye को कवर करके रखती है, ठीक है। अब ये जो हमारी कंजक्टिवा है ये कैसी होती है, ट्रांसपेरेंट होती है और एपिथेलियम सेल से मिलके बनी रहती है। बाय चांस गाइज अगर किसी कंडीशन की वजह से हमारी कंजक्टिवा में इन्फेक्शन हो जाए या फिर उसमें रेडनेस आ जाए तो उस डिजीज़ को हम बोलते हैं कंजक्टिवाइटिस, ठीक है। इस केस में क्या होती है, जो हमारी कंजक्टिवा लेयर है वो रेड हो जाती है, ठीक है। अभी ये तो हमने बात कर लिया, तो ये तो थे गाइज आइज। अब हम बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर ऑफ आई बॉल। अभी देखिए हमने पढ़ा था ऑर्बिट के अंदर दो आई बॉल लोकेटेड होती हैं, ये एक आई बॉल का डायग्राम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो गाइज अब हम इसी आई बॉल के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो जो हमारी आई बॉल रहती है इसमें तीन मेन स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। अब ये तीन मेन स्ट्रक्चर्स बोलें या फिर तीन मेन लेयर्स बोल सकते हैं इन्हें। जो हमारी आई बॉल रहती है इसमें तीन मेन लेयर रहती हैं। पहली और सबसे आउटर लेयर जो होती है उसका नाम है स्क्लेरोटिक लेयर, जो मिडल है उसे कोरोइड लेयर बोलते हैं, और जो इनर लेयर है उसे रेटिना की लेयर कहा जाता है। जो हमारे स्क्लेरोटिक लेयर है या फिर जो हमारी मोस्ट आउटर लेयर है उसको किससे मिलके बनी होती है, वो टफ फाइब्रस टिश्यू से मिलके बनी होती है और वो वाइट होती है कलर में, ठीक है। और ये क्या करती है, एंटायर फ्रंट पोर्शन जो है हमारे आइज़ का उसको प्रिवेंट करती है, ठीक है। अब देखिए जो हमारा ये है स्क्लेरोटिक लेयर है, इसका मेन फंक्शन क्या है, ये हमारे कॉर्निया पार्ट को भी कवर करके रखती है। कॉर्निया क्या है, coloured part of the eye is known as cornea, और ये हमारे कॉर्निया को प्रिवेंट करके रखती है, ठीक है। ये तो था गाइस स्क्लेरोटिक लेयर के बारे में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं गाइस कॉर्निया। कॉर्निया यहाँ पे एक टर्म आ गया, कॉर्निया क्या है, coloured part of eye is known as cornea. कई बार क्या होता है गाइस, ओल्ड एज की वजह से, most of the time old age की वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो इस प्रॉब्लम में क्या होता है कि जो कोई भी एक नॉर्मल पर्सन है उसके कॉर्निया जो है वो ओपेक हो जाता है, ठीक है, या फिर वाइट हो जाता है, और वाइट होने की वजह से क्या हो जाता है, वो नॉन फंक्शनल हो जाता है, अब वो कोई भी फंक्शन नहीं कर पाता है। तो इस कंडीशन में क्या किया जाता है गाइज, जो इन्फेक्टेड पर्सन का कॉर्निया है उसे रिप्लेस कर दिया जाता है एक हेल्दी कॉर्निया से। ये कॉर्निया किसी इंसान ने अगर डोनेट किया रहता है तो उसके थ्रू ये रिप्लेस कर दिया जाता है, ठीक है। ये सर्जिकल मेथड है, इसके थ्रू आपका इन जो डैमेज्ड कॉर्निया है या फिर जो ओपेक कॉर्निया है उसे न्यू कॉर्निया से रिप्लेस कर दिया जाता है, ठीक है।
जो कोरॉइड लेयर होती है वो आइज़ की एक ऐसी लेयर है जो ब्लड वेसल से रिचली सप्लाइड रहती है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, नरिशमेंट प्रोवाइड करना होता है हमारी आइज़ को। साथ ही साथ गाइस जो हमारी कोरॉइड लेयर होती है इसमें क्या होता है, एक डार्क कलर्ड पिगमेंट रहता है जिसे हम मिलेनिन बोलते हैं। मिलेनिन का काम क्या होता है गाइस, ये लाइट की स्कैटरिंग को प्रिवेंट करता है और साथ ही साथ उसके रिफ्लेक्शन को भी प्रिवेंट करता है, ठीक है। अब जो हमारी गाइस आइज़ का फ्रंट पोर्शन है तो उसमें क्या होता है कि जो हमारी कोरॉइड है वो एक्सपेंड करती है एक फॉर्म में जिसे हम सीलरी बॉडी कहते हैं। और जो सीलरी बॉडी क्या होती है, इसके अंदर सर्कुलर मसल्स रहती हैं, ठीक है। और वो स्मूथ सर्कुलर मसल्स क्या है, सीलरी बॉडी का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। और सीलरी बॉडी का काम क्या होता है, ये हमारे आइज़ के जो लेंस का शेप है उसे इफेक्ट करती है। अब बात कर लेते हैं आइरिस की। तो आइरिस क्या है, एक एक्सटेंशन है कोरॉइड लेयर का, ठीक है। और ये पार्शियली कवरिंग प्रोवाइड करता है हमारे लेंस को, ठीक। जो हमारी आइरिस रहती है वो बीच में एक सर्कुलर ओपनिंग को छोड़ देती है जिसे हम प्यूपिल कहते हैं। इससे पहले गाइज मैं आपको प्यूपिल के बारे में बताऊं, मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूं कि किसी भी इंसान की जो आइरिस का कलर होता है वो उसकी आइज़ के कलर को डिटरमाइन करता है। जैसे अगर किसी की आइरिस ब्लू है तो उसकी ब्लू कलर की आइज़ होंगी, किसी की आइरिस ब्लैक है तो उसकी ब्लैक कलर की आइज़ होंगी, ठीक है। तो अब ये तो हो गया था गाइज आइरिस के बारे में। अब बात कर लेते हैं प्यूपिल। तो प्यूपिल क्या है गाइज, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक सेंटर में जो सर्कुलर ओपनिंग है आइज़ की उसे हम प्यूपिल कहते हैं। तो गाइस जो प्यूपिल होता है ये क्या किस में हेल्प करता है, प्यूपिल का एडजस्टमेंट जो होता है वो रेगुलेट करता है कि कितनी अमाउंट ऑफ लाइट जो है आइज़ में एंटर करेंगी। अगर आप देखेंगे कई बार जब आप ब्राइट लाइट को देखते हैं, किसी भी ब्राइट लाइट जब आपकी आंख में पड़ती है किसी भी टाइप की, तो आप देखेंगे कि जो आपकी प्यूपिल होगी वो कॉन्ट्रैक्ट करती है। और कॉन्ट्रैक्ट क्यों करती है, ताकि कम लाइट ही आइज़ के एंटर, आइज़ के अंदर एंटर हो और ताकि आइज़ हमारी जो है डैमेज ना हो ब्राइट लाइट से। और वहीं गाइज अगर आप किसी अंधेरे रूम में जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी प्यूपिल जो है वो एक्सपेंड करती है। प्यूपिल एक्सपेंड क्यों करती है, ताकि मैक्सिमम लाइट उसके अंदर चले जाए, ठीक है, और ताकि आइज़ डिम लाइट की वजह से भी डैमेज ना हो। तो इस वजह से गाइज प्यूपिल अपने आप को रेगुलेट, अपने शेप को रेगुलेट करती है। और किस तरीके से करती है, वो अपने आइज़ के शेप को बड़ा करके या छोटा करके, ठीक है, जो सर्कुलर ओपनिंग है उसको बड़ा करके या छोटा करके लाइट की अमाउंट को कंट्रोल करती है कि कितनी लाइट एंटर करनी चाहिए, उसे वो रेगुलेट करती है, ठीक है। तो ये तो था गाइस प्यूपिल के बारे में। अब बात करते हैं रेटिना और उसकी इनर रेटिना या फिर जो इनर मोस्ट लेयर है आइज़ की उसके बारे में। तो गाइस जो हमारी रेटिना है वो मोस्ट सेंसिटिव लेयर होती है, ठीक है। इसमें two type of sensory cells present रहते हैं, रॉड्स और कोन्स। जो गाइस हमारे रॉड सेल्स रहते हैं वो किसकी तरह रहते हैं, उनकी जो इनर एंड है वो रॉड के शेप में रहती है, ठीक है। ये किसके लिए सेंसिटिव होते हैं? रॉड्स हमेशा डिम लाइट के लिए सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। और जो हमारे रॉड्स होंगे वो कभी भी क्या करते हैं, कलर के लिए रिस्पॉन्स नहीं करते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा कि कलर के लिए रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं, ये तो चलिए ठीक है, इसके अंदर ऐसा कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट रहता है? तो गाइस जो हमारी रॉड सेल्स रहती हैं उसके अंदर क्या है, रोडोप्सिन प्रेजेंट रहता है, ठीक है। वहीं गाइस जो हमारी दूसरी टाइप ऑफ सेल्स हैं वो है कोन्स। तो कोन्स जो होती हैं वो ब्राइट लाइट के लिए सेंसिटिव होती हैं। अब ये क्या है, जो हमारी कोन्स है अंदर हमारा जो है आइडोप्सिन प्रेजेंट रहता है कोन्स के अंदर, ठीक है। अब एक टर्म आ जाता है yellow spot and blind spot. तो येलो स्पॉट क्या है गाइस, हमारी आइज़ का एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे maximum number of sensory cells present रहती हैं और या फिर एरिया ऑफ ब्राइटेस्ट विजन जो होता है उसे हम येलो स्पॉट कहते हैं। वहीं गाइस एक स्पॉट ऐसा भी आता है, एक पॉइंट ऐसा भी है हमारी आइज़ में जहाँ पे कोई भी सेंसरी सेल्स प्रेजेंट नहीं रहती हैं और एरिया ऑफ नो विजन रहता है। तो इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, ठीक है। तो गाइज़ ये तो था हमारे, तो गाइज़ आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। गाइज़ मैंने इसका सेंस ऑर्गन्स का ही एक ऑलरेडी पार्ट एक्सप्लेन कर रखा है अपनी पहली वाली वीडियो में, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसमें मैंने आपको स्ट्रक्चर ऑफ एयर के बारे में डिटेल में समझाया है, जो कि इस चैप्टर का एक और इम्पॉर्टेंट पोर्शन है। तब तक के लिए guys thank you for watching my video. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।